हेलो दोस्तों, आज 5 फरवरी मंगलवार। आइए देखते हैं 5 मिनट में 10 बड़ी खबरें। काले धन वालों पर डंडा, स्विस बैंकों से खातों की जानकारी मिलने की प्रक्रिया हुई शुरू। स्विस बैंकों में भारतीयों के खातों की जानकारी जल्द ही भारत सरकार को मिल सकती है। स्विट्जरलैंड के अधिकारियों ने इस संबंध में कार्यवाही शुरू कर दी है। स्विस अधिकारियों ने एचएसबीसी bank में खाता रखने वाले भारतीयों से इस संबंध में लिखित सहमति देने के लिए नोटिस जारी किए हैं। अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस ने ये खबर दी है। क्रोम ब्राउजर यूज करने वाले अब हो जाए सावधान, हैक हो सकता है आपका पासवर्ड। वैश्विक cyber security company Palo Alto ने एक मालवेयर की खोज की है जो गूगल क्रोम में सेव किए गए यूजर नेम और पासवर्ड, क्रोम में सेव की गई क्रेडिट कार्ड जानकारियां और मैक में बैकअप लेने पर आईफोन्स के टेक्स्ट मैसेज हैक कर सकता है। पालो अल्टो नेटवर्क्स के एक अंग यूनिट 42 ने कहा है कि कुकी माइनर नाम का malware main stream crypto currency exchanges के साथ जुड़ी ब्राउजर कुकीज और शिकार द्वारा विजिट की गई वैलेट सर्विस वेबसाइट्स को चुराने में सक्षम है। जल्द ही बदल जाएगा इस सरकारी bank का नाम। आईडीबीआई bank के निदेशक मंडल ने bank का नाम बदलने का प्रस्ताव किया है। एलआईसी के bank अधिग्रहण के बाद उसका नाम बदलकर एलआईसी आईडीबीआई bank या एलआईसी bank रखने का प्रस्ताव किया गया है। पिछले महीने भारतीय जीवन बीमा निगम ने आईडीबीआई bank में इक्यावन प्रतिशत भागीदारी का अधिग्रहण पूरा किया है। इसके साथ देश की सबसे बड़ी बीमा कंपनी ने bank क्षेत्र में कदम रखा है। पीएम किसान योजना 2000 रुपए की पहली किस्त के लिए नहीं देना होगा अब आधार नंबर, मार्च में मिलेगा पैसा। छोटे किसानों को नगद समर्थन उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री किसान योजना पीएम किसान स्कीम के तहत पहली किस्त के लिए आधार नंबर देना अनिवार्य नहीं होगा। हालांकि दूसरी किस्त के लिए आधार को अनिवार्य किया गया है। सरकार ने अंतरिम बजट में पचहत्तर हजार करोड़ रुपए की प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की घोषणा की है। राजधानी दिल्ली में स्वाइन फ्लू का अटैक, 24 घंटे में 40 मरीज भर्ती। मौसम में आए बदलाव से न सिर्फ उत्तर भारत में सर्दी का सितम जारी है, बल्कि इस बदलाव के चलते बीमारियों ने भी अपने पैर पसार लिए हैं। राजधानी दिल्ली में स्वाइन फ्लू ने जबरदस्त अटैक किया है। हालत यह है कि जनवरी से लेकर अब तक फ्लू का कहर भी बेकाबू होता जा रहा है। 1 जनवरी से लेकर अब तक दिल्ली में स्वाइन फ्लू के मरीजों की संख्या 900 तक पहुंच गई है, जबकि सफदरजंग, एम्स और आरएमएल अस्पताल में 15 लोग इस बीमार के कारण दम तोड़ चुके हैं। राम मंदिर की तर्ज पर बन रहा है अयोध्या railway स्टेशन, मुख्य द्वार पर सजेगा विशाल मुकुट। अयोध्या का नाम आते ही लोगों के मन में भव्य राम मंदिर की तस्वीर अचानक ही कौंध जाती है। बीते कई दशकों से राम मंदिर का मामला कोर्ट में विचाराधीन है। वहीं इन सब के बीच लोकसभा चुनाव 2019 से पहले मोदी सरकार ने अयोध्या के railway स्टेशन का कायाकल्प करने का मन बना लिया है। दरअसल केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने अयोध्या railway स्टेशन के सौंदर्यीकरण के साथ उसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाने का एक वीडियो ट्वीट कर दिया है। वीडियो के अनुसार railway स्टेशन को राम मंदिर की तर्ज पर बनाया जाएगा।
अनुष्का शर्मा की हम शक्ल है ये 25 साल की सिंगर, सोशल मीडिया पर वायरल हो रही फोटोज। बॉलीवुड में कई एक्टर्स ऐसे हैं जिनके हम शक्ल देखे जा चुके हैं। अब इस लिस्ट में अनुष्का शर्मा का नाम भी जुड़ गया है। अनुष्का की हम शक्ल एक सिंगर है और उनकी फोटोज तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। उन्हीं की तरह दिखने वाली ये लड़की कोई आम नहीं बल्कि अमेरिकन सिंगर जूलिया माइकल्स है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे फोटोज कोलाज में जूलिया और अनुष्का को कंपेयर किया जा रहा है। लगातार आठवें दिन सस्ता हुआ पेट्रोल डीजल। लगातार आठवें दिन पेट्रोल और डीजल की कीमत में कटौती हुई है। पेट्रोल की कीमत में 15 पैसे प्रति लीटर और डीजल की कीमतों में 11 पैसे प्रति लीटर की कटौती हुई है। 28 जनवरी के बाद नई दिल्ली में पेट्रोल की कीमत में तिरासी पैसे की कमी आई है। वहीं डीजल की कीमतों में उनचास पैसे की कमी हुई है। नई कीमत सुबह छह बजे से लागू हो चुकी है। दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल की कीमत सत्तर दशमलव चौवालीस रुपए, वहीं डीजल की कीमत सत्तर दशमलव तैंतीस रुपए दर्ज की गई है। सोना कर देगा मालामाल, जल्द मिलेगा खरीदारी का शानदार मौका। कमोडिटी मार्केट में इन दिनों सोने के दामों में काफी उछाल देखा जा रहा है। जानकारों का कहना है कि यह उछाल जारी रहेगा और सोना मार्च के अंत तक पैंतीस हजार के स्तर को भी पार कर जाएगा। सोमवार को सोने की कीमतें तैंतीस हजार चार सौ रुपए प्रति दस ग्राम दर्ज की गई। मार्केट विशेषज्ञों की माने तो तैंतीस हजार के स्तर पर सोना खरीदना बहुत लाभकारी होगा। एक महीने के अंदर ये दो हजार रुपए प्रति दस ग्राम का मुनाफा दे सकता है। आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 से पहले इस टीम को मिला धमाकेदार बल्लेबाज, एक मैच में बना डाली दो डबल सेंचुरी। क्रिकेट के मैदान पर अक्सर रिकॉर्ड बनते और टूटते रहते हैं, लेकिन श्रीलंका के एक बल्लेबाज ने अपने बल्ले से ऐसा कारनामा कर दिखाया जो क्रिकेट इतिहास में महज दूसरी ही बार हुआ है। श्रीलंका के एक बल्लेबाज एंजेलो परेरा ने नॉन्डेस्क्रिप्ट्स क्रिकेट क्लब की ओर से खेलते हुए चार दिवसीय मैच में दो दोहरे शतक जड़ डाले। एंजेलो परेरा ने प्रीमियर लीग टूर्नामेंट में सिंहली स्पोर्ट क्लब के खिलाफ पहली पारी में 201 रन बनाए, जबकि दूसरी पारी में 231 रनों की शानदार पारी खेली। दोस्तों, ये थी आज की 10 बड़ी खबरें। इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।